बड़ोदरा में पिकनिक पर गए स्कूली बच्चों के साथ हुआ हादसा, लापरवाही की वजह से झील में 12 बच्चे डूबे, अब शर्म से कौन डूबेगा। 16 की नाव में बैठाए 31, नाव में 16 बैठते हैं जबकि 31 बिठाए गए, सिर्फ 10 को लाइफ जैकेट दी गई। सेल्फी लेते समय बिगड़ा बैलेंस, नाव एक तरफ झुक गई। गुजरात के बड़ोदरा की हरणी झील में पिकनिक बना रहे स्कूली बच्चों के साथ गुरुवार दोपहर को दर्दनाक हादसा हो गया। न्यू सनराइज स्कूल के पहली से छठी कक्षा के 23 बच्चे, चार शिक्षक और चार स्टाफ मेंबर एक नाव पर सवार थे। सफर पूरा कर किनारे आते समय सेल्फी लेने के लिए एक बच, एक बच्चा एक तरफ, ये बच्चे एक तरफ इकट्ठे हो गए और जिसकी वजह से बैलेंस बिगड़ गया और नाव पलट गई। जब तक मदद पहुँची तब तक 12 बच्चे और दो शिक्षक डूब चुके थे। तीन बच्चे लापता हैं, दस ने लाइफ जैकेट पहन रखी थी, उन्हें बाहर निकालकर तुरंत अस्पताल पहुँचाया गया, बाकी तैरकर बाहर आ गए। इन्हीं में पांचवी का अयान पठान भी है, जिसने अपने साथी को भी बचाया। बड़ोदरा के कलेक्टर ए बी गोरे ने कहा कि 16 सवारी वाली नाव में 31 लोगों को बैठा लिया गया था, इसलिए हादसा हुआ। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने घटना की जाँच के आदेश दे दिए हैं। नेता प्रतिपक्ष चंद्रकांत श्रीवास्तव ने कहा है कि अगर बच्चों के लिए लाइफ जैकेट नहीं थी तो इसका जिम्मेदार कौन है। बड़ी बात है कि 2022 में ठेकेदार को झील में बोटिंग बंद करने का नोटिस दिया गया था, फिर भी बोटिंग जारी थी। अभी ठेकेदार अभी फरार है।